क्यों हो तुम बोलो जरा।
Hello friends, welcome to my channel. जैसा कि आप लोगों ने सैम्पल वीडियो में देखा, उस तरह की ही वीडियो एडिटिंग मैं आप लोगों को सिखाऊंगी, क्योंकि आजकल ये वीडियो बहुत ज़्यादा Trending है इंस्टाग्राम पर और टिकटॉक वगैरह पर। तो मैंने सोचा इस पर एक tutorial बनाकर आप लोगों को वीडियो की एडिटिंग सिखाई जाए। तो वीडियो बनाने के लिए हमारे पास Alight Motion का अपडेटेड वर्जन होना ज़रूरी है, क्योंकि जो सेटिंग ओल्ड वर्जन की है वो न्यू वर्जन में मौजूद नहीं है, तो न्यू वर्जन की सेटिंग चेंज है। वीडियो बनाने के लिए प्लस पर टैप करेंगे, four into five point ratio select करेंगे, seven twenty P thirty frame rate, black screen, create project पर टैप करेंगे। सबसे पहले हमने अपनी पिक्चर ऐड करनी है जिस पर हम अपना स्टेटस क्रिएट करना चाहते हैं, तो प्लस पर टैप करेंगे, इमेज एंड वीडियो पर टैप करेंगे, व्यू ऑल पर टैप करेंगे, अपने फोल्डर में आ जाएंगे जिसमें से हमने पिक्चर लेनी है। तो उस फोल्डर में जाकर हम उस पिक्चर को ऐड करते हैं जिस पर हम आज का अपना स्टेटस क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ से उस पिक्चर को ऐड करती हूँ। आप लोगों ने अपने जिस भी फोल्डर में पिक्स डाउनलोड करके रखी होंगी, आप लोगों ने उस फोल्डर में जाकर अपनी पिक्चर को ऐड कर लेना है। तो ये पिक्चर है, इस तरह से प्लस पर टैप करके मैं इसको ऐड कर लेती हूँ और थ्री डॉट पर टैप करके हम इसको फिल स्क्रीन कर लेंगे। फिल स्क्रीन करने के बाद अब हम अपना सॉन्ग ऐड करेंगे। सॉन्ग ऐड करने के लिए प्लस पर टैप करेंगे, ऑडियो पर टैप करेंगे और अगर आप लोगों के पास ऑडियो फाइल में है तो आप लोगों ने अपनी ऑडियो गैलरी यहाँ पर शो हो जाएगी, उसमें से ऐड कर लेना अपना सॉन्ग। और अगर किसी स्टेटस या वीडियो में से लेना चाहते हैं अपना सॉन्ग तो इमेज एंड वीडियो पर टैप करेंगे, व्यू ऑल पर टैप करेंगे और फोल्डर में जाकर आप लोगों ने सॉन्ग ऐड करना है। जो भी आप लोगों का फोल्डर होगा जिसमें आप लोगों ने डाउनलोड करके रखी होंगी वीडियोस, तो आप लोगों ने वहाँ से उसको कर लेना है डाउनलोड। तो ये वीडियो इस तरह से प्लस पर टैप करके मैं इसको ऐड कर लेती हूँ और थ्री डॉट पर टैप करके इसको मैं एक्सट्रैक्ट ऑडियो करूँगी और वीडियो को सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर दूँगी। डिलीट करने के बाद अब हमने पिक्चर को यहाँ से सिलेक्ट करना है और इस एरो पर डबल टैप करना है और इस बटन को टैप करके पिक्चर को एंड तक ले आएंगे जहाँ तक हमारा सॉन्ग है। सॉन्ग आ गया। अब हमने अपनी टेक्स्ट लिखनी है। टेक्स्ट लिखने के लिए प्लस पर टैप करेंगे, टेक्स्ट में आ जाएंगे। टेक्स्ट में आने के बाद यहाँ से अपना लिरिक्स लिखेंगे, तीन लफ्ज़। तो मेरा जो सॉन्ग है उसका लिरिक्स है, फर्स्ट तीन लफ्ज़ हैं, क्यों चुप हो तुम बोलो ज़रा। तो मैं यहाँ से लिख लेती हूँ क्यों चुप हो, इस तरह से मैं तीन लफ्ज़ लिख लेती हूँ और अलाइन करेंगे। उसके बाद व्यू ऑल फॉन्ट्स पर टैप करेंगे और यहाँ से सर्च कर लेंगे बेसी। आप लोगों को डाफ फॉन्ट वेबसाइट से ये मिल जाएगा। तो बेसी पर टैप करके इसको ऐड करते हैं। ऐड करने के बाद इसका जो साइज़ है वो हम इंक्रीज़ कर लेते हैं, थर्टी टू कर लेंगे। और उसके बाद इसका जो कलर है वो हम यहाँ से वाइट कर लेते हैं, ओके करेंगे।
ओके करने के बाद दोबारा से ओके कर देंगे। मूव एंड ट्रांसफॉर्म में आएंगे और इसको हम इस जगह रख लेते हैं। आप लोग देख सकते हैं मैं इसको ऊपर रख रही हूँ। आप लोग चाहें तो इसका कलर, कलर एंड फिल में जाकर ब्लैक करके चेक करते हैं, अगर अच्छा लगता है तो, लेकिन कुछ ख़ास नहीं लग रहा, वाइट ही रहने देते हैं। बैक करते हैं, बॉर्डर एंड शेडो में आ जाते हैं, थर्ड ऑप्शन में आएंगे और इसका यहाँ से शेडो ऑन कर देंगे और शेडो का साइज़ हम यहाँ से कर लेंगे बीस और नीचे ऑप्शन में आ जाएंगे। यहाँ से पोजीशन को सिलेक्ट करेंगे, एक्स सिलेक्टेड है तो एक्स को हमने ज़ीरो कर लेना है और वाई को हमने तीन ही रहने देना है। यहाँ से हम बैक कर देंगे और अब हमने इसकी टाइमिंग मैच कर लेनी है। तो इसकी एक ग्यारह तक टाइमिंग है तो मैं इसको यहाँ से कट करती हूँ। कट करने के बाद स्टार्ट में आ जाएंगे। अब हमने टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, इसको इफेक्ट देंगे, इफेक्ट्स पर टैप करेंगे, ऐड इफेक्ट पर टैप करेंगे, टेक्स्ट में आ जाएंगे। टेक्स्ट में आकर हम यहाँ से टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को सिलेक्ट करेंगे और इसको हम कर लेंगे स्टैंडर्ड सेटिंग पर ऐड। ऐड करने के बाद अब हमने इसके स्टार्ट में फर्स्ट ऑप्शन मतलब सिलेक्टेड है तो स्टार्ट में इसके हमने करना है प्लस, प्लस करेंगे, ज़ीरो है तो इसको हम ज़ीरो रहने देंगे और दूसरी की जो है वो इसके सेंटर में लगाएंगे इस जगह तकरीबन अठारह सेकेंड पर प्लस करेंगे और इसको हमने कर लेना है वन हंड्रेड प्लस में। तो मैं अपनी फिंगर से कर रही हूँ, पूरा कर लिया मैंने इसको वन हंड्रेड। अब नीचे इसके ऑप्शन में आ जाते हैं, थोड़ा और नीचे करेंगे तो यहाँ से लेयर सिलेक्टेड है तो कंपोनेंट कर लेंगे। कंपोनेंट करने के बाद थोड़ा और नीचे आ जाएंगे, नीचे एंगल है, एंगल को सिलेक्ट करेंगे और एंगल की जो हमने की लगानी है इसके सेंटर में ही आप लोग देख सकते हैं। हम अगर इस ऑप्शन पर टैप करते हैं स्टार्ट में आ गए, इस ऑप्शन पर टैप करेंगे तो हमें सेकंड की पर ले आएगा, ऑटोमेटिक इसका सेंटर में पता चल गया। प्लस करेंगे एंगल का और ये ज़ीरो है तो ज़ीरो रहने देंगे। अब इसके स्टार्ट में आ जाएंगे, स्टार्ट में आकर हम लोगों ने इसको माइनस में वन एटी कर लेना है, एंगल को माइनस में वन एटी। तो मैं इसको कर लेती हूँ जल्दी से, जितना बता रही हूँ आप लोग उतना ही रखिएगा, कम ज़्यादा करेंगे तो जो इफ़ेक्ट है वो अच्छे से काम नहीं करेगा। तो इतना माइनस एटी मैंने इसको रख लिया और उसके बाद अब हमने नीचे आ जाना है स्केल में। स्केल को हमने सेलेक्ट कर लिया, स्केल को हम करेंगे माइनस में ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी, तो माइनस में ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो इतना कर लिया। अब उसके बाद नीचे आ जाते हैं स्ट्रेच में, स्ट्रेच को हमने कर लेना है माइनस में ज़ीरो पॉइंट सिक्स ज़ीरो, मतलब ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी, तो तकरीबन इतना। इतना करने के बाद अब नीचे है अल्फ़ा, अल्फ़ा को सिलेक्ट करते हैं और इसको माइनस में वन पॉइंट ट्रिपल ज़ीरो कर लेंगे, मतलब इसका एंड जो है वो minus one point triple zero है। तो इस तरह से इसको कर लिया। करने के बाद अब हमने इसको कर देना है नीचे इसके ऑप्शन में जाकर ओवरलैप इसका ज़्यादा करेंगे तो यहाँ इसका ये रहा ओवरलैप, ओवरलैप ज़ीरो है तो इसको हम फाइव हंड्रेड कर लेंगे। जितना बता रही उतना ही रखिएगा, पूरा पाँच सौ। पाँच सौ रखने के बाद अब यहाँ से हम इसको कर देंगे बैक और एक और इफेक्ट देंगे, ऐड इफेक्ट पर टैप करेंगे और ब्लर में आ जाएंगे।
ब्लर में आकर हमने यहाँ से डायरेक्शनल ब्लर को सिलेक्ट करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग पर ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद इसके थ्री डॉट पर टैप करके इसको एडिट करेंगे। इसके स्टार्ट में हम लोगों ने स्ट्रेंथ को सिलेक्ट किया हुआ है और इसको हमने फर्स्ट की लगानी है। स्टार्ट में प्लस करेंगे, ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन है तो फिफ्टीन ही रहने देंगे। और अब इसकी हमने सेकंड की जो लगानी है वो हमने इस जगह लगानी है, मतलब कि एक ये है सेंटर वाली की और एक ही स्टार्ट वाली की है। अब इनके भी सेंटर में हमने की लगानी है, प्लस करेंगे और इसको हम कर लेंगे ज़ीरो, मतलब ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन है पहले तो इसको हम यहाँ ज़ीरो कर लेंगे। ज़ीरो करने के बाद अब हमने इसको यहाँ से कर देना है बैक। हमारी जो टेक्स्ट है उसका इफेक्ट सारा कंप्लीट हुआ। अभी हमारी वीडियो कंप्लीट नहीं हुई, आप लोग रुक जाएं, थोड़ा सा सब्र करें। अभी मैंने आप लोगों को पिक्चर का इफेक्ट देखना है, जैसा कि आप लोगों ने सैम्पल वीडियो में देखा था उस तरह की वीडियो एडिटिंग बतानी है ना। तो इसको सिलेक्ट करेंगे टेक्स्ट को, और टेक्स्ट को सिलेक्ट करके इस ऑप्शन पर टैप करके कॉपी लेयर करेंगे, एंड में इसके आ जाएंगे और पेस्ट लेयर करेंगे और इसका लिरिक्स बस चेंज करेंगे। बस वीडियो ख़त्म होने वाली है, थोड़ा सा सब्र करें। यहाँ लिखेंगे तुम बोलो ज़रा, बोलो ज़रा, ओके करेंगे। बस ये काम हमारा कंप्लीट हुआ। और ये दो दस तक है तो इसकी ड्यूरेशन वाली की में आकर ये बटन टैप करेंगे तो ये कट हो जाएगी, ऑटोमेटिक कीज़ एडजस्ट हो जाएंगी। अगर आप लोगों का ज़्यादा हो रहा होगा तो आप लोगों ने जहाँ तक रखना होगा, अगर तीन तक है तो आपने तीन तक रख कर ये ऑप्शन टैप करेंगे तो ये मतलब हो जाएगा सही। तो मैं इसको दो ग्यारह तक रख लेती हूँ, कीज़ ऑटोमेटिक इस ऑप्शन में एडजस्ट हो जाती हैं तो मैं इसको कट कर लेती हूँ। कट करने के बाद अब हमारी जो फाइनल है वो मैं आप लोगों को पिक्चर की एडिटिंग के बारे में बताना चाह रही थी। पिक्चर को सिलेक्ट करेंगे, इफेक्ट्स पर टैप करेंगे, ऐड इफेक्ट पर टैप करेंगे और यहाँ से हमने आ जाना है प्रोसीजरल में। प्रोसीजरल में आकर हम लोगों ने सिंपल स्टार फील्ड को सिलेक्ट करना है और इसको स्टैंडर्ड सेटिंग पर ऐड कर देना है। स्टैंडर्ड सेटिंग पर ऐड करने के बाद इसके वाई को सिलेक्ट करना है और स्टार्ट में हमने इसके एक की लगानी है, इसको प्लस करके ज़ीरो ही रहने देंगे और इस ऑप्शन पर टैप करेंगे। आप लोग देख सकते हैं मेरे माउस का जो कर्सर है वो आप लोगों को दिखा रहा है। इस ऑप्शन पर टैप करके इसके एंड में आएंगे, प्लस करेंगे और इसको माइनस में वन थाउजेंड कर लेंगे। पहले मैं आप लोगों को हमेशा प्लस में बताती हूँ, आज माइनस में वन थाउजेंड। आप लोग देख सकते हैं पार्टिकल्स नीचे से ऊपर जा रहे हैं। पहले प्लस में जब करते हैं तो पार्टिकल्स हमारे ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं और अगर हम एक्स या वाई को सिलेक्ट करते हैं तो वो हमारे पार्टिकल्स मतलब या लेफ्ट साइड से आते हैं या राइट साइड से आते हैं। तो मैं हमेशा वाई को ही प्रेफर करती हूँ, आप लोग चाहें तो दूसरे भी चेक कर लें। तो अब इसके स्टार्ट में आ जाते हैं, तो हमने इसको एक और इफेक्ट देना है, तो ऐड इफेक्ट पर टैप करेंगे और यहाँ से आ जाएंगे मूव एंड ट्रांसफॉर्म में और स्विंग इफेक्ट है, इसको हमने सेलेक्ट करना है। स्टैंडर्ड सेटिंग पर इसको हमने ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद इसके थ्री डॉट पर टैप करके इसको हम एडिट करेंगे। सबसे पहले है इसकी फ्रिक्वेंसी, तो फ्रिक्वेंसी को हमने सेलेक्ट किया हुआ है। इसकी फ्रिक्वेंसी हमने रखनी है zero point twenty, two point double zero है तो ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी करेंगे। स्टार्ट में यहाँ है ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो इतना रखेंगे। उसके बाद नीचे एंगल वन है, एंगल वन को सिलेक्ट करेंगे, माइनस थर्टी है तो इसको हमने कर लेना है माइनस में फाइव।
तो इस तरफ है माइनस में फाइव। अभी आप लोग थोड़ा सा वेट करें, मैं आप लोगों को मुकम्मल एडिटिंग बताने वाली हूँ, थोड़ा सा सब्र करें। माइनस फाइव नीचे एंगल टू में आ जाएंगे और इसको प्लस में कर लेंगे फाइव, तो प्लस में five point zero, five point zero करने के बाद अब हमने क्या करना है, हमारे इफेक्ट कंप्लीट हो गया, इसको बैक करेंगे। अभी वीडियो एंड नहीं है, सब्र करें। मूव एंड ट्रांसफॉर्म में आ जाते हैं और अब आप लोग प्ले करेंगे जब अपनी पिक्चर, तो आप लोग देख सकते हैं इसकी ये साइडों से पार्ट्स कटे हुए आ रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो इसके लिए हमने क्या करना है, आप लोगों को मैं दिखा दूँ इस जगह रखकर। तो थर्ड ऑप्शन में आ जाते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड, थर्ड को सिलेक्ट करेंगे और पिक्चर का साइज़ हम इंक्रीज़ कर लेंगे। स्टार्ट में हमने इसलिए नहीं किया था, मैंने कहा जब इफेक्ट दूंगी तब आप लोगों को बता दूंगी। तो इसका साइज़ हमने इंक्रीज़ कर लिया और अब आप लोग देख सकते हैं पिक्चर मूव कर रही है, लेकिन जो मतलब साइड से खाली खाली पहले पार्ट आ रहे थे वो अब नहीं आ रहे। तो अब मेरी वीडियो कंप्लीट हो गई है। मैं आप लोगों को प्ले करके दिखाती हूँ आज के स्टेटस की फाइनल लुक, क्योंकि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा वेट कर लिया कि मैं आप लोगों को सिखा रही हूँ और काफ़ी ज़्यादा लंबी वीडियो हो गई है। तो मैं आप लोगों को प्ले करके दिखाती हूँ कि आज के मेरा स्टेटस जो है उसकी फ़ाइनल लुक कैसी है। तो आज का जो मेरा स्टेटस है आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह से बना है और इसकी ड्यूरेशन मैंने कम रखी है आप लोगों को बताने के लिए। मतलब अगर इसको मैं यहाँ तक करती हूँ ना ज़्यादा तो ये अच्छे से इसकी एनिमेशन वर्क करेगी। आप लोगों ने तो अपनी टाइमिंग के हिसाब से रखनी है ना, मैंने तो सॉन्ग सुना नहीं तो मुझे टाइमिंग का सही से एग्जैक्ट नहीं पता। तो मैं इसको भी मज़ीद थोड़ा सा बढ़ा लेती हूँ ताकि आप लोगों को इसकी एनिमेशन अच्छे से समझ आ सके। तो इसके अब स्टार्ट में आते हैं, अब आप लोगों को फिर से प्ले करके दिखाती हूँ। कुछ इस तरह से आएगी लिरिक्स और इस तरह से फिर से एनिमेशन इसकी कंप्लीट हो जाती है। तो उम्मीद आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो जल्दी से इस वीडियो के लिए लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को एक्सपोर्ट करने के लिए इस बटन पर टैप करेंगे। वीडियो पहले से सिलेक्टेड होगा तो आप लोगों ने एक्सपोर्ट बटन पर टैप करके इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। तो मेरी वीडियो एक्सपोर्ट हो रही है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।